स्टार्टिंग क्लास टुडे है ना। तो आपके पास क्या यूजेस ऑफ अल्डिहाइड्स में ये मैंने बहुत ही ऐसे ना वैसे थ्योरेटिकल क्वेश्चन है। Formaldehyde is also known as formalin solution which is used to present ये biological specimen and to prepare bakelite, a phenol formaldehyde resin. ये आपके पास लास्ट क्वेश्चन, लास्ट चैप्टर जो हटा दिया गया उसका पोर्शन है। अब सोचो ये छोटी सी बात आ सकती है कि बेकलाइट कहाँ पे यूज होता है, फिनॉल और फॉर्मल्डिहाइड, ये बात तो यूज हो ही सकती है, ठीक है। एसिटल्डिहाइड यूज प्राइमरीली, छोटे छोटे टॉपिक है, छोटी छोटी बातें हैं, ठीक है, छोटी छोटी चीज़ें आपको पता होनी चाहिए। नेक्स्ट स्टार्ट करते हैं कार्बोक्सिलिक एसिड्स, आज का टॉपिक है ना। तो हमारे पास what are carboxylic acids, carboxylic acid is C O O H है ना, ये कार्बोक्सिलिक एसिड है। इस कार्बोक्सिलिक एसिड के डेरिवेटिव्स भी होते हैं। What are derivatives? इस ओ एच को हटा के if I add something, let's say अगर मैंने यहाँ पे एक्स लगा दिया halogen, that it is known as acyl halide. अगर मैंने यहाँ पर हटा के एन एच टू लगा दिया तो इसको बोलते हैं अमाइड। अगर मैंने इसको हटा के यहाँ पे C double bond O O R लगा दिया तो इसको बोलते हैं एस्टर। एंड अगर मैंने इसी में C double bond O O C double bond O R लगा दिया तो इसको बोलते हैं एनहाइड्राइड। ठीक है, ये कार्बोक्सिलिक एसिड एंड उसके डेरिवेटिव्स के बारे में चैप्टर है। ठीक, यहाँ पर some higher members of aliphatic acids बारह से लेके are known as fatty acids, occur in natural fats as esters of glycerol. ठीक है, carboxylic acid serve as starting material for several other important organic compounds such as anhydrides, ester, acid anhydride, amides, etcetera. I hope ये चीज समझ में समझ में आ गया होगा। कार्बोक्सिल ग्रुप, फैटी एसिड कौन सा होता है। देखो कितने छोटे छोटे क्वेश्चन है। फैटी एसिड सी पंद्रह, सी बारह से सी अट्ठारह वालों को बोल रहा है। फॉर्मिक एसिड क्या है तुम्हारे पास? Formic acid came from red ants, जब लाल चींटी काट लेती तो होता है ना वो चीज। ठीक है, आपका acetic acid is vinegar, butyric acid. ठीक है, नेक्स्ट आपके पास है formic acid, acetic acid, propionic acid, butyric acid, ये सब जो नाम है आइसोब्यूटायरिक एसिड, ये इसका तो तरीका होता है, इसको बोलते हैं ओ एम एस गैप। ठीक है, ओ एम एस गैप करके तुम्हारे पास इसमें और भी आगे चलता है। यहाँ पर O M S, O M S तक चल रहा है। क्या ये बात समझ में आया कि नहीं आई है? इसका नाम याद रखने पड़ते ओ एम एस जी, ठीक है, मैलोनिक दिया ना, O M S G A.
क्लियर? देखा O M S gap, gap में पामेलिक एसिड इसके बाद आता है। इसको कैसे याद करते हैं? बीच में सी एच टू घुसेड़ते चले जाते हैं। ऑक्सिलिक में कुछ भी नहीं है, एम में एक है, ओ एम एस, एस में दो होंगे, जी में तीन होंगे, ए में चार होंगे, पी में आपके पास पाँच होंगे, ऐसे करके बढ़ाते चले जाते हैं। ठीक है, क्या ये बात समझ में आ रही है? ये आपके कुछ इंपॉर्टेंट कंपाउंड से बच्चों, आपको इसके नाम पता होने चाहिए। ठीक है, आप इनको नहीं छोड़ सकते। बेंजोइक एसिड तो सबको पता है। Next is phenyl acetate. Phenyl acetate आपके पास एसिटेट में फिनाइल ग्रुप लगा है। एक होता है आपका फथालिक एसिड। ये देखो फथालिक एसिड याद करने का तरीका <laughs> देखा, फथालिक एसिड देखा कि नहीं देखा? Phthalic acid is for P. Phthalic acid क्यों बता रहा हूँ P? Because there is terephthalic acid. एक टेरीफथालिक एसिड होता है। टेरीफथालिक एसिड में आपके पास सी ओ एच ऊपर, सी ओ एच नीचे, सी ओ एच ऊपर, सी ओ एच नीचे, इसका नाम होता है टेरीफथालिक एसिड। टी दिखा, याद करने का तरीका समझ में आ रहा है? टी दिखा, टेरीफथालिक एसिड, ये हो गया आपका फथालिक एसिड। ये सारा कुछ एनसीईआरटी में दिया, इससे रिलेटेड बिना बोले वो लोग क्वेश्चन पूछ सकते हैं, बहुत छोटे छोटे क्वेश्चंस। एक और छोटी सी बात, एक होता है मैलेइक एसिड। ठीक है, maleic acid, what is maleic acid? बहुत देखने को मिलेगा आपको। C O O H, C double bond H, C O O H and H. इसी का जो ट्रांसफॉर्म होता है C O O H, C double bond C, C O O H and H and H, इसको बोलते हैं फ्यूमारिक एसिड। ठीक है, फ्यूमारिक एसिड। क्या ये बात समझ में आई?
Yes sir.
ठीक है, ये दो है आपका सिस ट्रांस वाला है मैलेइक एसिड, और ये, ये आपको मिलेगा आपके पैकेज वैकेज में भी कई बार लिखा रहता है। तो ये कुछ एसिड्स के नाम पता होने चाहिए। आप इसको दो से तीन बार देखोगे, इसमें कुछ भी बहुत रॉकेट साइंस नहीं है, बहुत इजी है, बहुत आसानी से आ जाता है। ठीक है, आप
सर ये दोनों आइसोमर्स होंगे?
ये दोनों आइसोमर्स होंगे, मतलब हाँ ये दोनों आइसोमर्स है, ये दोनों ज्योमेट्रिकल आइसोमर्स हैं, ये दोनों फंक्शनल आइसोमर्स नहीं है,
फिर अलग अलग मैंने
अलग अलग। अच्छा ये वालों की बात कर रहे हो आप, इनके साथ बात कर रहे हो?
नहीं, मैलिक एसिड और फ्यूमेरिक एसिड जब आइसोमर्स है फिर अलग अलग क्यों कंसीडर किया है?
नहीं, आइसोमर्स है ना, इसको सिस बोलेंगे, इसको ट्रांस बोलेंगे। ठीक है, आप इसको ये बोल सकते हो cis but two N oic acid, और इसका नाम है trans but two N oic acid. दो डिफरेंट चीजें है ना, तो इसीलिए दो डिफरेंट नाम दिए गए इसके, कॉमन नेम है।
तो सर प्रॉपर्टी अलग होगी दोनों की।
हाँ, कुछ कुछ प्रॉपर्टीज बिल्कुल अलग होंगी, ठीक है, जैसे इसका डाइपोल मोमेंट ज्यादा होगा, वो तो जो भी सिस ट्रांस में डिफरेंसेस आते हैं वो सारी चीजें आएँगी,
Yes sir.
ठीक है। थोड़ा सा इंपॉर्टेंट लगा, ऐसे एनसीईआरटी में कहीं नहीं लिखा है तो मैंने बता दिया। आ जाओ जी, नेक्स्ट देखते हैं। हमारे पास स्ट्रक्चर ऑफ कार्बोक्सिलिक ग्रुप, इसके ऊपर एक छोटा सा क्वेश्चन आता है, पहले तो हम वही करते हैं, ठीक है। क्वेश्चन एक देखते हैं। Question is, uh, give order for bond length. ये एक्स है, ये वाई है, ये आपके पास जेड है, या चलो इसको अल्फा लेते हैं और बीटा लेते हैं। क्वेश्चन अगर समझ ना आया हो तो पूछना जरूर। ये आपका अल्फा है, ये आपका बीटा है, ये आपको बताना है रिलेशन की, रिलेशन का मतलब क्या, एग्जांपल मैं दे दे रहा हूँ, तो चलो ऑप्शन दे दे रहा हूँ। Option is X greater than Y greater than alpha greater than beta. Second X, आप समझ गए ना मैं क्या बोलना चाहता हूँ, कि बॉन्ड Length के बारे में ऑर्डर बताने की एक्स बड़ा होगा छोटा होगा, वाई बड़ा होगा छोटा होगा।
Yes sir.
इसका सिंपल सा तरीका क्या है, पहले तो आप इसके रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर बनाओ। पहले तो आप बिना रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर के काम ही नहीं कर पाओगे। C H three C double bond O O H, resonating structure बनाओ, अल्फा बीटा। डन। ये मुश्किल क्वेश्चन है, मैं मानता हूँ।
नहीं।
नहीं हो रहा,
No sir.
समझाओ।
Yes sir.
चलो जी आ जाओ देखें, इधर देखना आपके पास क्या ये है, इसका रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर तो बना सकते हो ना, C H three C O पे नेगेटिव डबल बॉन्ड ओ। चलो फर्स्ट वाले के, बहुत अच्छा क्वेश्चन है, थोड़ा मुश्किल ही सही पर सीखने के लिए बहुत अच्छा है। इसका जब रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर बनाओगे तो निकल के आएगा C H three C O पे नेगेटिव डबल बॉन्ड ओ, ठीक है। और इसका रेजोनेंस हाइब्रिड अगर आप बनाओगे तो ये आएगा सी ओ ओ और ये डॉट डॉट डॉट, ये डॉट डॉट डॉट, ये नेगेटिव, ये नेगेटिव। यहाँ पर due to resonance, due to resonance आपके पास जो बॉन्ड ऑर्डर है वो कितना हो जाएगा, बॉन्ड ऑर्डर हो जाएगा सी ओ का, C O bond order is 1.5। आपका यहाँ पर x is equals to Y आएगा। और इस टाइप के रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर को क्या बोलते हैं, मैंने आपको पहले भी पढ़ा है, इसको बोलते हैं इक्विवेलेंट रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर। याद है कि नहीं याद है ये बात? याद है कि ऐसा रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर हो कि जिससे पता ही ना चले कि रेजोनेंस हुआ है।
Yes sir.
यहाँ पर अच्छा सा बिल्कुल दोनों के बीच में एग्जैक्ट इसका डिस्ट्रीब्यूशन होगा, एक्स और वाई बराबर होंगे। क्या एक्स और वाई बराबर होंगे वाली बात समझ में आई कि नहीं आई?
Yes sir.
Yes sir.
तो क्लियर, सबको क्लियर है ना ये वाली चीज, एक्स और वाई बराबर है। नेक्स्ट अगर आप देखोगे इसी में तो C H three C double bond O and O N H, यहाँ पे जो लोन पेयर है ये इसको डोनेट करेगा, ये बॉन्ड खुल के ऊपर जाएगा। इस बार जो इसका रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर है वो थोड़ा गंदा सा बनेगा। गंदा सा का मतलब क्या है, ऐसा नहीं कि गंदा सा बनेगा, यहाँ पर कुछ इस तरीके से चार्जेस आएंगे, ठीक है। अगर इस तरीके से चार्जेस आएंगे, इन दोनों स्ट्रक्चर में कौन सा ज्यादा स्टेबल है? ऑब्वियसली ये ज्यादा स्टेबल है। अगर ये ज्यादा स्टेबल है तो ये ज्यादा देर बनेगा। Let's say कुछ ऐसे कर लेते हैं, let's divide times कि अगर 100 टाइम्स ये स्ट्रक्चर एग्जिस्ट करता है तो ये 75 टाइम्स इसमें एग्जिस्ट करेगा और 25 टाइम्स इसमें एग्जिस्ट करेगा, हाँ या ना? जो ज्यादा स्टेबल है वो ज्यादा बनेगा। क्या ये वाली बात समझ में आ गई?
Yes sir.
अगर ये ज्यादा बनेगा तो आप एक चीज नोटिस करो, सी डबल बॉन्ड ओ वाला कैरेक्टर ज्यादा है कि नहीं है? सी डबल बॉन्ड ओ वाला पोर्शन ज्यादा रहेगा और सी ये ओ वाला पोर्शन ये ऐसा रहेगा। इस स्ट्रक्चर के अकॉर्डिंग मुझे दिख रहा है कि ये डबल बॉन्ड डबल बॉन्ड ही ज्यादातर बना रहेगा और ये सिंगल बॉन्ड सिंगल बॉन्ड ही ज्यादातर बना रहेगा। क्या ये बात समझ में आई? क्यों? क्योंकि रेजोनेंस यहाँ पर ज्यादा नहीं हो रहा। और अगर रेजोनेंस ज्यादा नहीं हो रहा तो मुझे दिखाई दे रहा है कि ये वाला जो डबल बॉन्ड जो हो रहा है कभी कभार हो रहा है, कभी कभार। तो यहाँ पर सिंगल बॉन्ड कैरेक्टर सबसे ज्यादा, इसका आंसर है beta X Y and alpha. आराम से देखो और समझ में आया तो बताना।
बीटा सबसे ज्यादा है क्योंकि रेजोनेंस ज्यादा नहीं हो रहा, ये बॉन्ड सिंगल बॉन्ड की तरह ही रह रहा है ज्यादातर, और रेजोनेंस में नहीं हो रहा तो डबल बॉन्ड वाला डबल बॉन्ड की तरह ही, जो डबल बॉन्ड है वो सबसे छोटा होगा और जो सिंगल बॉन्ड है वो सबसे बड़ा होगा, और ये तो बीच में 1.5 बॉन्ड वाले, ये दोनों तो बराबर होंगे और बीच में होंगे। क्या ये बात सबको समझ में आई? क्या ये क्वेश्चन क्लियर हुआ?
Yes sir.
Yes sir.
ठीक है, थोड़ा मुश्किल ही सही पर अच्छा क्वेश्चन है सीखने के लिए थोड़ा। क्या कोई डाउट है नम्रता? कोई डाउट तो नहीं बच्चे इसमें? पक्का है नम्रता?
No sir.
हाँ सिमरन आपको क्लियर है? सिमरन ठीक, पक्का?
Yes sir.
किसी ने कुछ पूछना हम दोबारा डिस्कस कर सकते हैं, कुछ भी, जरा सा भी, कुछ भी नहीं। चलो ठीक, आ जाओ जी, let's do this IUPAC nomenclature. यहाँ पर यही चीज लिखा हुआ है, देखना, in carboxylic the bonds lie in one plane and is separated by 120 degree angle. sp2 है ना, sp2 है तो 120 degree. The carboxylic carbon is less electrophilic than carbonyl carbon because of the possible resonating structure. बहुत इंपॉर्टेंट, ये कह रहा है कि जितना तुम्हारे पास कार्बोनिल कार्बन इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग होता है ना, उतना इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग कार्बोक्सिल वाला नहीं होता। क्यों? क्योंकि यहाँ पे जो ऑक्सीजन के लोन पेयर इसको इलेक्ट्रॉन डोनेट कर देते हैं, और इलेक्ट्रॉन डोनेट कर देते हैं जो इसके ऊपर का पॉजिटिव चार्ज है वो ऑक्सीजन पे शिफ्ट हो जाता है। दिखाई दिया? ये लाइन बहुत इंपॉर्टेंट है, the carboxylic carbon is less electrophilic than this. Clear? चलो ये क्वेश्चन करके दिखाओ जल्दी से। डन?
एक सेकंड सर।
सर थर्ड नहीं आ रहा।
कोई चक्कर नहीं, बता दो।
Done sir.
ठीक है, आ जाओ देख। <clears throat> देखो ये तो इसका नाम तो आसान है, ये हो जाएगा वन टू थ्री, इसका नाम हो जाएगा थ्री फिनाइल। थ्री फिनाइल क्या होगा, प्रोपेनोइक एसिड।
Yes sir.
Acid ये वाले का होगा एक C H three C double bond C C O H, यहाँ पर वन टू थ्री फोर, तो ये हो जाएगा थ्री मिथाइल, ठीक, but two N one oic acid. Yes,
Yes sir.
ठीक है। और इस वाले का नाम भी तो बहुत बढ़िया है। जब भी ऐसा कभी होता है कि डायरेक्टली अटैच आप इसको यूज नहीं कर सकते, तो what do we do, we do the second type of suffix. I don't know आप लोगों ने पढ़ा है कि नहीं पढ़ा है, जिनको मैंने इलेवेंथ पढ़ाया था उनको पढ़ाया था, इनको इसको कार्बोक्सिलिक एसिड बोलते हैं। तो इसका नाम आएगा साइक्लोपेंटेन कार्बोक्सिलिक एसिड, ये नाम होगा। साइक्लोपेंटेन कार्बोक्सिलिक एसिड से ये सी एच थ्री छोड़ दो, ये, ये इसका नाम ये होता है साइक्लोपेंटेन। चाहो तो वन कार्बोक्सिलिक एसिड बोलो या साइक्लोपेंटेन कार्बोक्सिलिक। ये जो कार शब्द है ना, कार्ब, ये इस वजह से आया because ये वाला जो कार्बन है ये आपका प्रिंसिपल चेन में इंक्लूडेड नहीं है। आई बात समझ में? देखो हमारा नॉमेनक्लेचर इस तरीके से रहता है कि अंधे इंसान को भी समझ में आ जाए क्या है। अगर आपने यहाँ पर इंक्लूड किया पेंटेन तो ये होगा, वैसे भी आप इसको यूज तो नहीं कर सकते, ये दोनों या तो ये इंक्लूड होगा या तो नहीं होगा, और ये इंक्लूड तो नहीं हो पाएगा। तो ये तो हो गया साइक्लोप्रोपेन और वन कार्बोक्सिलिक एसिड। नेक्स्ट आपके पास क्या होगा इसमें, इसका पूरा नाम जाएगा टू मिथाइल साइक्लोपेंटेन टू और क्या होगा वन कार्बोक्सिलिक एसिड। क्या ये बात समझ में आई कि नहीं आई? क्लियर सार्थक आपको? जब ऐसा होता है कि सीओएच छूट जाता है तो हम उसका दूसरा वाला प्रीफिक्स सफिक्स यूज करते हैं, ठीक है।
Yes sir.
इसका एक सफिक्स होता है ओइक एसिड और अगला सफिक्स होता है carboxylic acid. Clear?
Yes sir.
इसका नाम क्या होगा? इसका नाम तो हो जाएगा, इसका नाम क्या है, two comma four comma six tri nitro benzoic acid.
Yes sir.
चलो जी, एक और क्वेश्चन कर देना सारे लोग, मुझे इसका नॉमेनक्लेचर बता देना, ये मैं वापस से आपको गिव आईयूपीएसी नॉमेनक्लेचर।
Give IUPAC nomenclature. ठीक है, फर्स्ट इज आपके पास आ, क्या होगा आईयूपीएसी नॉमेनक्लेचर इसका? एक तो ये बता दो, एक ये बता दो।
Sir done.
देखा?
Yes sir.
बोलूं? जल्दी बताओ, आगे चलें, अभी तो आईयूपीएसी चल।
Yes sir.
चलो जी, तो आपके पास पहले वाले का नाम क्या होगा? पहले वाले का नाम होगा one two three four five six. इसका नाम हो जाएगा hexane one comma six dioic acid.
Yes sir.
Oic acid यही है। नेक्स्ट वाले का नाम क्या होगा?
Three carboxylic pentane one five dioic acid.
Sir इसको साइड चेन ले लेंगे शायद एक वाले को।
सारे को, सबको। ठीक है, इस बार इसका नाम क्या होगा बच्चे सुनना, इसको करते कैसे हैं, इसका एक तरीका होता है। ठीक है, आप ऐसा नहीं कर सकते कि आप किसी एक को चेन में लो और दो को छोड़ दो, या किसी दो को ले लो एक को छोड़ दो, किसी को नहीं छोड़ सकते। या तो तीनों को लिया जाएगा या तो कोई नहीं लिया जाएगा। रीजन, क्योंकि सारे कार्बोक्सिलिक है, सबकी प्रायोरिटी सेम है। ठीक है, तो इस तरीके से किया जाता है। वन टू थ्री, सार्थक आप एक बार ना वाले वीडियोस जो मैंने नॉमेनक्लेचर के डाले वो एक बार देखना, ठीक है, उसमें सारा कुछ मैंने कराया सारा। ये वाला गड़बड़ी नहीं होना चाहिए क्योंकि ये फेमस क्वेश्चन आगे दिखाऊंगा अभी। इसका नाम आएगा propane, propane one comma two comma three tri carboxylic acid.
ओके,
Okay sir.
तीनों को छोड़ देना है। इसको कहते हैं नॉमेनक्लेचर ऑफ मल्टी फंक्शनल वो कंपाउंड्स। इसमें है कि नहीं है? इसमें है कहीं ना कहीं तो दिया होगा, इस टॉपिक में दिया है कहीं ना कहीं। ठीक, चलो जी, यहाँ तक क्लियर है कि नहीं क्लियर? जो सबसे इंपॉर्टेंट वाले थे वो हमने कर लिया, आईयूपीएसी नॉमेनक्लेचर वाले। लेट्स मूव फॉरवर्ड। आ जाओ जी, हम प्रिपरेशन पे चलते हैं। फ्रॉम अल्कोहल एंड अल्डिहाइड, आप लोगों को मैंने लास्ट टाइम समझाया था, अगर नहीं समझाया तो मैं अभी फिर से आपके लिए बोल दूं। हमारे पास क्या है, जो सी आर ओ थ्री है अगर वो एसीटोन में है, ठीक है, तो, तो ये कैसा रहता है, ये हमारे पास माइल्ड ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है, ठीक है। अगर यही चीज C R O three aqueous medium में है, आपका H two S O four के साथ है, पानी के साथ है, तो ये कैसा होता है, स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग एजेंट हो जाता है, स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग एजेंट। और हमने तो एक टेबल भी बनाई हुई थी, क्या आप लोग को टेबल याद है? हम लोगों ने mild oxidising agent and strong oxidising agent की एक टेबल बनाई कि नहीं बनाई है?
Yes sir.
है ना? उसमें हम लोगों ने देखा था कि K M N O four use कर सकते हैं, एसिडिक हो बेसिक हो चलेगा। आपका K two C R two O seven use करते हैं, वो सिर्फ एसिडिक मीडियम में होता है। इवन कई जगह एच एन ओ थ्री भी था, बट लेट्स से यहाँ पर Jones reagent H two S O four plus C R O three use कर लिया, ये जोन्स रिएजेंट। ये सारे स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग एजेंट्स हैं। स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग एजेंट्स की प्रेजेंस में कार्बोक्सिलिक एसिड, कार्बोक्सिलिक एसिड देखा यहाँ पर लिखा भी हुआ है सच एज, ठीक है। क्या पहला वाला रिएक्शन समझ में आया? बहुत इजी रिएक्शन है, कुछ भी नहीं, स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है, अल्कोहल है, इतनी देर से हम यही पढ़ रहे हैं। इसमें लिखा हुआ है carboxylic acids are also prepared from aldehydes by the use of mild oxidising agents. कौन से mild oxidising agents? Tollens reagent, Fehling's reagent, ठीक है, बेनेडिक्ट सॉल्यूशन, ठीक। आपने देखा कि नहीं देखा था? आया ना, याद आया कि नहीं याद आया?
Yes sir.
तो ये सारे माइल्ड थे ना, तो उसमें कार्बोक्सिलिक एसिड में कन्वर्जन होता रहा था। एक बार आप इसे देख लो, आपको डाउट हो तो हम डिस्कस कर सकते हैं, वरना दिस इज इट, इसमें इतना ही है।
चलो जी ठीक है, मैं लिख नहीं रहा उसे, लिख दूँ या क्या इसको उसमें लिख दूँ क्या, क्या कहते हो, लिख दूँ नोट्स में?
मर्जी है सर आपकी।
आपको क्लियर हो गया? अगर आप नोट्स यूज कर रहे हो, नोट्स यूज कर रहे होगे ना वैसे?
हाँ सर, जो थोड़ी मैकेनिज्म वगैरह है।
चलो जी नेक्स्ट चलते हैं। From alkyl benzenes, alkyl benzene वाला रिएक्शन भी बहुत इंपॉर्टेंट है। पहले तो आप ये देखना यूज कहाँ पर हो रहा है। ये vigorous oxidation of alkyl benzene from chromic acid और एसिडिफाइड और अल्कलाइन पोटेशियम परमैंगनेट, ये दो चीजें यूज हो रही हैं, क्रोमिक एसिड या फिर एसिडिक और अल्कलाइन पोटेशियम परमैंगनेट। बहुत ही सिंपल रिएक्शन है, oxidation of alkyl benzenes, oxidation of alkyl benzene, ये चल रहा है। अगर आपके पास ये चीजें हैं, लेट्स से आपके पास सी एच थ्री है एंड आपने क्या यूज कर लिया, आपके पास क्रोमिक एसिड हो गया, ठीक है, H two C R O four ऐसे करके, ठीक है, आपके पास क्या हो गया, के एम एन ओ फोर हो गया। ये सब कुछ ना बहुत ही स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है और कई बार हीट भी करता है, विगरस कंडीशंस चाहिए। ये क्या करता है, आपका कार्बोक्सिलिक में कन्वर्ट कर देता है, ऑक्सीडाइज कर देता है, ठीक है। नेक्स्ट अगर आप देखना इसमें कि क्या सर इसी के साथ नहीं, आप चाहे कितनी भी लंबी चेन लगा लो, ये इस पूरी की पूरी चेन को किसमें, कार्बोक्सिलिक एसिड में C R O four one one क्या कर रहा हूँ, क्लियर है ना ये वाला कि ये या तो ये या तो ये के एम एन ओ फोर और हीट,
Yes sir.
ये, ये आपके पास है, ये हो गया सी ओ ओ एच। क्या ये बात समझ में आई? क्या सी ओ एच वाली बात समझ में आई?
Yes sir.
ठीक है, कोई फर्क नहीं पड़ता।
सर एसिडिक और बेसिक दोनों मीडियम में हो सकता है।
ये एसिडिक और बेसिक दोनों मीडियम लिखा भी होगा शायद, एसिडिक और अल्कलाइन, ठीक है। इसमें लिखा था entire chain is oxidise to carbonyl, देखिए irrespective of the length of side chain. Primary and secondary alkyl groups are oxidized in this manner while tertiary is not affected. बहुत अच्छा क्वेश्चन देखा आपको, यहीं पे आपको मिल जाएगा while tertiary is not affected.
और देखना यहाँ पर एक और चीज भी लिखी है, आपको समझ नहीं आया होगा, suitably selected alkenes are also reduced to carboxylic acid using this reagents. आपके पास क्या है, सूटेबली का मतलब क्या होगा कि आपने ये ले लिया, ठीक है, और आप यहाँ पर C H three, C H two, C H double bond ऐसे करके भी किया तो भी हो जाए। पहले अभी नहीं रखते, अभी ये रखना। अगर इसके पास हाइड्रोजन है तो ये रिएक्शन हो रही है, अगर हाइड्रोजन नहीं है तो ये रिएक्शन नहीं हो पा रही है। अगर हाइड्रोजन नहीं है तो यहाँ पर ये रिएक्शन नहीं हो पाएगा। सी ओ फोर के एम एन ओ फोर और हीट के साथ नो रिएक्शन। क्या ये बात समझ में आई? क्लियर? टू डिग्री वाला भी कर दें, कर दें टू डिग्री वाला। आया कि नहीं आया समझ में मैं क्या बोल रहा हूँ?
यस।
आ गया सर।
बहुत आसान रिएक्शन है, स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग एजेंट्स के साथ ही होगा। अगेन आप बस सिर्फ यही बनाना, अगर दो है दो बना देना यार। आपने ऊपर सी एच थ्री लगाया, मेटा पे सी एच थ्री लगाया, इन सब चीज़ों से कोई फर्क नहीं पड़ता। आपने के एम एन ओ फोर और हीट किया, सी ओ एच लग गया बस दोनों जगह। ये रिएक्शन है। क्या ये बात समझ में आया? ठीक है, oxidation of alkyl benzenes, alkyl benzene की ये रिएक्शन है। एक बार आप इसको जल्दी से गो थ्रू कर लो, फिर हम नाइट्राइल्स एंड अमाइड्स पे चलते हैं। ऑलरेडी कर चुके हैं बट फिर उस पर आगे चलते हैं।
सर बस एक ही प्रोडक्ट बनेगा।
बस एक ही प्रोडक्ट, मतलब बाकी वाली चीज़ भी ऑक्सीडाइज हो जाएगी पर हमें उससे मतलब नहीं है क्योंकि हम बेंजोइक एसिड के लिए ही पढ़ रहे हैं। बाकी वाला भी जिधर से टूटेगा वो भी ऑक्सीडाइज हो जाएगा सी ओ एच तक। मान लो आपने यहाँ तक तोड़ा, सी एच टू ऐसे था, ये वाला तो सी ओ एच हो गया, तो इसके बाद वाला भी सी ओ एच में कन्वर्ट हो जाएगा। ठीक है,
Yes sir.
चलो जी, फ्रॉम नाइट्राइल्स एंड अमाइड्स पे आ जाते हैं। अगर आप नाइट्राइल्स एंड अमाइड्स में जाओगे तो nitriles are hydrolysed to amides and then to acid in the presence of O H plus और O H minus catalyst. Mild reaction are used to stop reaction at amide stage. याद है कि नहीं याद है? हम लोगों ने ये किया था आर सी एन वाला, ठीक है, hydrolysis of, hydrolysis of C N, याद है क्या चल रहा था आपका? आर सी एन याद है कि नहीं याद है? कैसे आर सी एन को एसिडिक हाइड्रोलिसिस करो, H plus H two O, ये क्या बन जाएगा? आर सी ओ एच नहीं बन जा रहा था? याद आया कि नहीं याद आया? नहीं, नहीं आया याद?
नहीं आया।
अच्छा, स्टीफन्स रिएक्शन से पहले नहीं किया था हम लोगों ने?
इसमें H plus पहले आ रहा था, फिर ये प्रोटोनेट हो रहा था, ये आर सी पे प्लस हो रहा था, डबल बॉन्ड एन एच हो रहा था, वाटर का अटैक हो रहा था, वाटर अपना लोन पे लेके आता था और फिर ये बन जाता था R C O H double bond N H. फिर मैंने बोला था जितने बॉन्ड तोड़ोगे, ट्रिक भी सिखाया था कि यहाँ पर कितने बॉन्ड तोड़े आप लोगों ने, यहाँ पर जो बॉन्ड तोड़े थे तीन बॉन्ड तोड़े, तो इधर की तरफ क्या लगाते हैं हम, ओ एच लगाते, इधर की तरफ एच लगाते, कितना बन गया R C O H O H O H and N H three. याद आया नहीं याद आया?
आगे सर।
ठीक है, और इसमें तीन ओ एच अनस्टेबल होते हैं, R C double bond O O H. किसी को अभी भी डाउट है तो पूछ सकता है भाई। यहाँ पर अगर आप एक डालोगे, पार्शियल हाइड्रोलिसिस करोगे, तो पार्शियल हाइड्रोलिसिस का प्रोडक्ट क्या होगा? Partial hydrolysis product is, partial hydrolysis product is R C O H and double bond N H. Partial hydrolysis का प्रोडक्ट है ये। Clear?
Yes sir.
Yes sir.
ठीक है, ये आपके पास है, यही पे यहाँ पर लिखा हुआ है, देखना। तो आपके पास nitriles are hydrolysed to amides and then to acid in the presence of H plus और O H minus as catalyst. Mild reaction conditions are required to stop at amide. तो माइल्ड ये वाला केस होता है, यहाँ तक करने के लिए माइल्ड कंडीशन, एक लिखा होगा, ऐसे लिखा होगा वन इक्विवेलेंट, आपको पता चल जाएगा। जैसे आप अमाइड में करोगे तो अमाइड में फिर अमाइड का मैं आपको वो दिखाता हूँ, hydrolysis of amide. Hydrolysis of amide उसके बहुत तरीके हैं। आप R C double bond O N H two acidic hydrolysis करो तो और भी आसान है, H plus H two O. ठीक है, ये आपके पास बन गया R C double bond O N H three पे पॉजिटिव, ऑक्सीजन अपने लोन पे लेके इस पे अटैक करेगा, जैसे अटैक करेगा एन एच टू बाहर। इसमें और भी एक तरीका हो सकता है कि वाटर का पहले अटैक करा दो, आप ऐसे भी समझ सकते हो, वाटर का पहले अटैक करा दो, जैसे ही अटैक करा आपके पास बनेगा आर सी ओ पे negative, N H two O H H पे positive, H plus shift, H plus shift करेगा कि नहीं करेगा, एच प्लस जाएगा नाइट्रोजन के ऊपर, ये जाएगा एन एच थ्री पे पॉजिटिव, ओ एच ये बॉन्ड इधर, अमोनिया अच्छा लीविंग ग्रुप बाहर। आया आया कि नहीं?
Yes sir.
तो यहाँ पर अटैक हुआ वापस से, यहाँ पर अटैक हुआ, ये बना, ये H plus shift हुआ एन एच टू के ऊपर, जैसे ही H plus shift हुआ एन एच टू के ऊपर, ये बॉन्ड इधर गिरा, अमोनिया बाहर। हम्म, यस और no? Clear?
Yes sir.
Yes sir.
Yes sir.
चलो जी, ये वाला एक बार आप लोग देख लो, सब में हाइड्रोलिसिस पानी डालते ही बेटा देखो सिंपल सा फंडा है, यहाँ अटैक होगा एन एच टू निकल जाएगा। हर रिएक्शन में यही हो रहा है, हर रिएक्शन में ही यही हो रहा है। चलो मैं आपको ये ना पढ़ाई देता हूँ इसमें, इधर देखना, हाइड्रोलिसिस ऑफ, ये आगे आएगा, हाइड्रोलिसिस ऑफ एसिड डेरिवेटिव्स, इसके साथ नहीं है, हर जगह यही है। लेकिन आपके पास है आर, इससे आपके पास है R C double bond O X and water. Water में ऐसे एच प्लस वाटर लिखा हो सकता है और एच थ्री ओ प्लस लिखा हो सकता है, वो कुछ भी हो सकता है। इस पे अटैक किया, आपको ट्रिक चाहिए मैं मैकेनिज्म दिखा दे रहा हूँ। आर सी ओ पे negative X and O H H पे पॉजिटिव। आपको खुद ही समझ में आ रहा होगा एक्स एक अच्छा लीविंग ग्रुप है, ये R C double bond O O H, this is minus H X. Clear? ये कुछ इस तरीके से। अगर आपको ट्रिक देखना है या फास्ट के लिए देखना है तो सिंपल यही है, R C double bond O X H O X, ये हटा लो। क्लियर? ये फर्स्ट है, ये फर्स्ट रिएक्शन हो गया। क्या फर्स्ट रिएक्शन समझ में आया? second Reaction देखते हैं।
Yes sir.
सेकेंड रिएक्शन में R C double bond O O C double bond O पे आर डैश वाटर, कुछ भी नया नहीं है। यहाँ पे अटैक करेगा, वो बॉन्ड खुलेगा आर सी ओ पे नेगेटिव, हर बार यही हो रहा है। O R dash O H H पे पॉजिटिव, ये बॉन्ड इधर, ये बाहर, वापस से बना R C double bond O O H plus extra अगर आपको देखना है तो ये बनेगा R dash C double bond O O H. Trick देख लो वापस से। ट्रिक में आपके पास क्या है, R C double bond O O C double bond O R dash H O. देखा आपको? तो कुछ भी नया है इसमें, हर बार वही करना है। ठीक है, वन टू तक क्लियर है क्या? वन टू समझ में आया कि नहीं आया?
Yes sir.
ठीक है, थर्ड वाला देखें, थर्ड वाला इज अमाइड, थर्ड वाला इज अमाइड। अमाइड वाले में क्या होगा, आर, अभी आप लोगों ने देखा R C O N H two and, uh, water, moment water आया, ये बना, बस बना R C O O H. Trick दिखा दे रहा हूँ आपको, एक पीछे कर रखा है तो बना R C double bond O N H two H O H R C double bond O O H. Fourth वाला कर लेते हैं, R C double bond O O R dash water, ठीक है, आपने इधर अटैक किया, आर ओ पे माइनस, ओ एच एच पे positive, O R dash, H plus shift हुआ। देखो यहाँ पर थोड़ा सा सोचना पड़ा, ओ आर माइनस अच्छा लीविंग ग्रुप नहीं होता, तो उसको अच्छा लीविंग ग्रुप बनाएँगे, उसको ओ आर एच पे पॉजिटिव लगाएँगे, और फिर इस बार तुम्हारे पास ये इधर ये इधर, इस बार बनेगा R C double bond O O H plus R O H. देखा आपको, आया समझ में?
Yes sir.
Yes sir.
ये जितने भी आपके डेरिवेटिव्स हो गए, एस्टर हो गया, एनहाइड्राइड हो गया, असाइल हैलाइड हो गया, इस सब केस में, सब केस में यही हो रहा है कि आपके पास क्या हो रहा है कि जो भी आपके पास लगा था that is R C O Z, ठीक है, plus H O H, H Z हटा एंड आपके पास R C O O H लगा। क्लियर? ये फाइनल है फॉर हाइड्रोलिसिस। अब इसमें रेट ऑफ रिएक्शन की बात कर लेते हैं। रेट ऑफ रिएक्शन कितनी फास्ट होगा, तो रेट ऑफ रिएक्शन किस पे बात करेगा, depends on, depends on leaving group. अगर आप इन सारे केसेस में देखो, कैन you see कि यहाँ पर ये लीविंग ग्रुप की तरह काम कर रहे हैं, that X is a leaving group, ये लीविंग ग्रुप है, ये वाला लीविंग ग्रुप है, ये वाला लीविंग ग्रुप है, ये वाला लीविंग ग्रुप है, लीविंग ग्रुप है, देख रहे हैं ये सब लीविंग ग्रुप की तरह काम कर रहे हैं। तो अगर आप लीविंग ग्रुप की तरह बात करो तो सबसे फास्ट कौन रिएक्शन करेगा, सबसे फास्ट रिएक्शन होगा ओ एक्स। फिर आपके पास कौन रिएक्शन करेगा, O C double bond O R. फिर उसके बाद कौन रिएक्शन करेगा, अब बस बनेगा R C O R dash. Third कौन रिएक्शन हो गया, fourth R C O H two. ये रेट रहता है, ठीक है, rate of reaction for hydrolysis. क्या ये वाली बात समझ में आ गई सबको, फॉर हाइड्रोलिसिस, फॉर हाइड्रोलिसिस। एक बार हम इसे चेक भी कर लेते हैं अपने नोटबुक में।
ये रहा, किधर है, पता नहीं किधर चला गया है, मतलब यहीं पे कहीं। I hope आप ये समझ गए हो तो फिर हम आगे चले, वरना क्लियर है कि नहीं क्लियर है?
Yes sir, clear.
Yes sir.
ये रहा, देखा?
सर एसिड एनहाइड्राइड वाले केस में स्टेरिक हिंड्रेंस मैटर करेगा?
नहीं बच्चे, एसिड एनहाइड्राइड वाले केस में जो निकलेगा वो सी ओ माइनस आएगा ना, अगर ओ पे माइनस आएगा वो रेजोनेंस स्टेबलाइज्ड होगा। ठीक है, पहली चीज तो यहाँ पे जो डिपेंड कर रहा है वो ये है कि किसके ऊपर जा रहा है। हैलोजन के ऊपर निगेटिव तो काफी स्टेबल होगा, यहाँ पर ऑक्सीजन के ऊपर है तो इसलिए ये दोनों आगे हैं, ऑक्सीजन में यहाँ रेजोनेंस हो रहा है इसलिए ये आगे, और फिर उसके बाद ये, और फिर लास्ट नाइट्रोजन पे। ठीक है,
Yes sir.
Electronegativity के हिसाब से। चलो जी, ये आपका पार्शियल हाइड्रोलिसिस है। पहले यहाँ तक देखो, कोई डाउट है इसमें? क्लियर?
Yes sir.
चलो जी, नेक्स्ट, नेक्स्ट हम आ जाते हैं एक बार जो हमने यहाँ पर देखा, फिर ग्रिग्नार्ड पे आते हैं। Reaction of Grignard, acyl halide और एनहाइड्राइड वाली रिएक्शन से, ये देखो यही जितना भी हमने अभी पढ़ा एस्टर का, ये सारा का सारा हो गया from acyl halide and anhydride. ठीक है, ग्रिग्नार्ड के लिए बात करते हैं। Reaction with Grignard and CO2, reaction with Grignard and CO2। आपके पास है R M G X, R M G X C O two. C O two आपका वीक इलेक्ट्रोफाइल है, ये क्या बनाएगा, यहाँ से आर माइनस आएगा, आर माइनस इधर अटैक करेगा, this is R C double bond O, O पे minus M G X. Metal को हटाने के लिए वाटर डालते हैं, जैसे ही वाटर डालेंगे ये बनेगा R O H M G X and O H. आया समझ में? एग्जाम्पल फास्ट तो नहीं हो रहा?
नहीं सर।
No sir.
ठीक है, यहाँ पर आप ये लिखोगे वाटर। ठीक है, ये आपके पास एग्जाम्पल हो गया, ये ग्रिग्नार्ड प्लस सी ओ टू की रिएक्शन है।
डन। बताओ बच्चों,
Yes sir, done.
Read कर रहे हो आप? आप लोग एनसीईआरटी लेके बैठे हो ना अपनी अपनी?
Yes sir.
Yes sir.
हम्म, ये वाला पोर्शन देख लो, अगर डाउट हो तो बताओ, वरना हम एस्टर के लिए बात करें। एस्टर वाला भी यही रिएक्शन है, है ना, एग्जैक्ट यही रिएक्शन है। लेट्स डू दिस यहाँ तक ना, ये वाले क्वेश्चन तक करते हैं। हमारा वैसे भी देखो यहाँ से यहाँ तक हो चुका है, आपने यहाँ तक पूरा इंटेक्स के क्वेश्चंस तक करना है। फिजिकल प्रॉपर्टीज मैं समझा रहा हूँ आपको, केमिकल प्रॉपर्टीज मैं शुरू कर रहा हूँ। ये हमारा हो चुका है, एसिडिक नेचर हम कर चुके हैं ना डिस्कस पूरा,
Yes sir.
Acidic nature हो गया है, ठीक है। फॉर्मेशन ऑफ एनहाइड्राइड मैं पढ़ाऊंगा, एस्टरीफिकेशन में पढ़ाऊंगा, रिएक्शन ऑफ ये पढ़ाऊंगा, ठीक है, ओके। डाइबोरेन के साथ रिएक्शन में पढ़ाऊंगा। डी का डी कार्बोक्सिलेशन हुआ है क्या हमारा? नहीं, चलो जी ठीक है, डी कार्बोक्सिलेशन मैं पढ़ाता हूँ, ठीक है।
नहीं हुआ सर।
आप ये करो, ये वाले क्वेश्चंस करके देखो, सारा का सारा जो हमने किया है वो यही है। इनको ट्राई करो, बिना आंसर देखे करना, इनको ट्राई करो, फिर हम आगे बढ़ते हैं। चलो स्टार्टिंग टू डिस्कस, है ना। फर्स्ट वाले के लिए क्या होगा, के एम एन फोर। सेकंड वाले के लिए क्या होगा, phenyl ethanoic acid, benzyl alcohol. Okay, बेंजाइल अल्कोहल है, ठीक है, बेंजाइल अल्कोहल है C H two O H, और इसके लिए हमें क्या बनाना है, फिनाइल एथेनोइक एसिड बनाना है। तो पहले तो हमें यहाँ पर क्या करना पड़ेगा, let's say मैं यहाँ पर ले रहा हूँ P B R three, P B R three ले रहा हूँ, और इससे क्या होगा, ये C H two B R लगेगा। फिर इसमें मैंने के सी एन ले लिया, और के सी एन लेते ही यहाँ पर सी एन जुड़ जाएगा, ठीक है, C H two C N, और इसका क्या कर दूंगा मैं, हाइड्रोलिसिस एसिडिक वाला, क्या बन जाएगा ये, clear, C H two C O H, yes, ठीक है।
Yes sir.
थोड़ा सा लंबा जाएगा पर ये किया जा, आप सीधे ऑक्सीडाइज नहीं कर सकते, आपको एक कार्बन बढ़ाना पड़ेगा। देखो स्टेप अप रिएक्शन है ना, थोड़ा सा एक कार्बन बढ़ाना पड़ेगा। ये चीज समझ में आई क्या? फर्स्ट और सेकंड क्लियर है? Yes Namrata and Simran, first और सेकंड Clear है आप दोनों को?
Yes sir.
Yes sir.
Yes sir.
Third is, uh, three nitro bromobenzene, three nitro bromobenzene to three nitro benzoic acid. Okay, three nitro benzoic acid, bromobenzene का benzoic acid, three nitro
Grignard से।
ग्रिग्नार्ड से, हाँ ग्रिग्नार्ड से किया जा सकता है, सही कह रहे हो आप, ज़्यादा फास्ट हो जाएगा। मैं सोचा था कोई और तरीका लंबा जाएगा। एम जी डालोगे सबसे फास्ट ऐसे ही बनेगा, ये बनेगा एम जी, ये बनेगा बी आर, ये बनेगा एन ओ टू। जैसे आपने ये किया, अब आप इसमें सी ओ टू डालो एंड वाटर डालो। जैसे सी ओ टू और वाटर डालोगे, ये यहीं से अटैक करेगा N O two C double bond O, O पे माइनस, और वो डालते ही है, यही है ना, थ्री नाइट्रोबेंजोइक एसिड, यही बन जाएगा। साइक्लोहेक्सीन, देखिए साइक्लोहेक्सीन वाला समझना बच्चे, इसको बोलते हैं ऑक्सीडेटिव ओजोनोलिसिस। ओजोनोलिसिस तो आपको याद होगा है ना, आप ओजोनोलिसिस करके इसका O three Z N H two O, आप ऐसे ओजोनोलिसिस करके इसको कर दोगे तो ये क्या बन जाएगा, C double bond O H, ऐसे करके एक दो तीन चार पाँच छः, C double bond O H, yes है ना। और इसमें आप के एम एन ओ फोर डाल दो या फिर आप टॉलेंस रिएजेंट डाल दो, जैसे ही आप डालोगे सी ओ एच हो जाएगा। क्या इशिका एक चीज ये समझ में आई?
Yes sir.
या तो आप इसको वन स्टेप कर दो। वन स्टेप कैसे कर सकते हैं, यहाँ पर इसको बोलते हैं ऑक्सीडेटिव ओजोनोलिसिस। यहाँ पर ओजोनोलिसिस ही करना है, पर फाइनल प्रोडक्ट में आपको क्या करना होता है, आपको डायरेक्ट कार्बोक्सिलिक एसिड ही बनाना है। वैसे ही करना है, काटो तोड़ो ऑक्सीजन लगा दो और वहां पे अल्डिहाइड बना के फिर ओ एच भी लगा देना। आया समझ में? ये सिंगल स्टेप हो जाएगा ऑक्सीडेटिव ओजोनोलिसिस।
क्या ऑक्सीडेटिव ओजोनोलिसिस समझ में आया कि नहीं आया?
Yes sir.
Yes sir.
O three Z N के साथ, वरना मैं तो कह रहा हूँ ऑक्सीडेटिव कोर्स में नहीं है तो O three Z N H two O करके आप ये बनाओ, ओजोनोलिसिस से खोलो इस रिंग को और उसके बाद दोनों तरफ क्या कर देना, हल्का सा माइल्ड ऑक्सीडाइजिंग एजेंट डाल देना, वो दोनों हो जाएगा। ठीक है, next is butanal to butanoic acid, ये तो बहुत ही आसान है। क्या कर ले इसमें, कुछ भी Tollens reagent, Fehling solution, Benedict solution, कुछ भी कर ले। ठीक है, सिक्स वाला क्लियर,
Yes sir.
तो टॉलेंस लिया इन्होंने तो। चलो जी नेक्स्ट, यहाँ पर इन्होंने K M N O four heat vigorous conditions में किया हुआ है। चलो जी नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 12.7, ये करके देखो, आपको दिखा दो। इथाइल बेंजीन के लिए तो बहुत आसान है, इथाइल बेंजीन के लिए क्या करेंगे, K M N O four heat,
Yes sir.
done. Acetophenone के लिए क्या करेंगे, iodoform,
Yes sir.
N A O H I two. Bromobenzene के लिए क्या करेंगे, M G C O two water. किसी को डाउट है, M G B R C O two के साथ करोगे तो ये आ जाएगा C double bond O, O पे माइनस, ठीक है, और क्या होगा, H plus डालने से ये सी ओ एच। क्लियर है कि नहीं क्लियर है? थर्ड वाला। फोर्थ वाला देखना, फिनाइल इथाइन, ये है C H double bond C H two ना, इसमें आप पहले पानी ऐड करो, एच टू ओ एसिडिक वाला। जैसे ही आप पानी ऐड करोगे तो क्या बनेगा यहाँ पर, ये, ये बन जाएगा कि नहीं बन जाएगा, यहाँ तक बताओ।
Yes sir.
Iodoform कर दें, देखा,
Yes sir.
इस पोर्शन का आइडोफॉर्म हो जाएगा। यस और नो, क्लियर है ये वाले कि नहीं क्लियर है सबको? कोई डाउट है किसी को भी?
No sir.
All good. चलो जी नेक्स्ट आ जाते हैं, let's talk about physical properties. तो हमें पता है कि सबसे पहले से बॉइलिंग पॉइंट मैक्सिमम किसका होता है, कार्बोक्सिलिक एसिड्स का ही है। तो यहाँ पर भी ये लिखा है carboxylic acids up to 9 carbons are colourless liquids at room temperature with unpleasant odour. The higher acids are wax like solids and are practically odourless due to their low volatility. वो ये कह रहा है कि जैसे जैसे आपका बढ़ता है आपका नंबर ऑफ कार्बन, तो उसमें जो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन है वो बढ़ रहा है। अगर फोर्स ऑफ अट्रैक्शन बढ़ रहा है तो उसका वेपर में कन्वर्जन कम हो जाएगा, और वेपर में कन्वर्जन नहीं होगा तो आप उसका ओडर स्मेल नहीं कर सकते। जब तक उसके वेपर नहीं होंगे, अ, हवा में, तब तक आप स्मेल नहीं कर पाओगे। Carboxylic acids are higher boiling points liquids than aldehyde, ketones and even alcohols of the comparable molecular masses due to the more extensive association of carboxylate through intermolecular hydrogen bonding.
हाइड्रोजन बॉन्डिंग इतनी ज्यादा तेज होती है कि वो कई बार वेपर फेज में भी नहीं टूटती है। In fact most carboxylic exist at dimer in the vapour phase और इन एप्रोटिक सॉल्वेंट्स। ये बहुत इंपॉर्टेंट, पता है इसके ऊपर क्वेश्चन कहाँ पे आता है? सॉल्यूशन चैप्टर में। सॉल्यूशन चैप्टर में आता है और क्वेश्चन क्या आता है? Calculate the value of I, ठीक है, value of I for carboxylic acid in benzene. अगर वहाँ पे कार्बोक्सिलिक एसिड इन बेंजीन के लिए करोगे तो वहाँ पे पता है क्या हो जाता है कि कार्बोक्सिलिक एसिड किसमें कन्वर्ट हो जाता है? डाइमर के फॉर्म में कन्वर्ट हो जाता है, ठीक है। तो वहाँ पर जो फॉर्मूला है वो एसोसिएशन का I is equals to one plus one by N minus one alpha ये लगता है। याद है एसोसिएशन वाला फॉर्मूला इस तरीके से होता था कि आई का फॉर्मूला ये लगा के फिर ये किया जाएगा, याद आया? डिसोसिएशन का फॉर्मूला क्या था? I is equals to one plus one N minus one alpha. ये क्लियर है कि नहीं क्लियर है?
Yes sir.
ये डिसोसिएशन के लिए था और ये एसोसिएशन के लिए था। क्या किसी को भी डाउट है इसमें?
No sir.
चलो जी, नेक्स्ट आपके पास simply simple aliphatic carboxylic acids having up to four carbon atoms are miscible in water due to formation of hydrogen bonds with water. वो ये कह रहे हैं कि शुरुआत वाले जो कार्बोक्सिलिक एसिड्स होते हैं वो पानी में इजीली डिसॉल्व हो जाते हैं, क्योंकि हमें पता है कि जो कार्बन वाला पार्ट है वो क्या होता है, हाइड्रोफोबिक, और जो कार्बोक्सिलिक वाला पार्ट है, जो कार्बोक्सिलेट आयन वाला पार्ट है, ये हाइड्रोफिलिक। तो अगर आप इसमें ये वाला पोर्शन बढ़ाओगे कार्बन वाला तो सॉल्युबिलिटी कम होगी, और अगर आप ये वाला पोर्शन बढ़ाओगे तो सॉल्युबिलिटी बढ़ेगी। खत्म। The solubility decreases increase in number of carbon atoms. The higher carboxylic acids are practically due to the increased hydrophobic attraction of hydrocarbon part. Benzoic acid, the simplest hydrocarbon acid, is nearly insoluble in cold water. Carboxylic acids are soluble in less polar organic like benzene. बताओ, ये समझ में आया? यस और no?
Yes sir.
Take your time, है ना? क्लियर है? अगर रीड करना है रीड कर सकते हो, फिर हम इसके बाद आगे चलें। चलें?
Yes sir.
Benzoic acid वाली लाइन का रीजन बता दो, सॉल्यूबल क्यों नहीं है कोल्ड वाटर में?
अरे बच्चे, इसका जो ये वाला पार्ट है काफी बड़ा है ना।
छह कार्बन, ये तो प्रॉपर नॉन पोलर एरिया है ना।
रिंग है ना।
हाँ तो रिंग है तो रिंग से सॉल्युबिलिटी का क्या रिलेशन?
उसके सरफेस पे ज्यादा आराम से नहीं पानी चिपक जाएगा।
पानी चिपकने से सॉल्युबिलिटी नहीं होती, समझ रहे हो? पानी चिपकने से सॉल्युबिलिटी थोड़ी होती है, पानी के साथ इंटरेक्ट करने से सॉल्युबिलिटी होती है। पानी के साथ इंटरेक्ट कैसे करते हैं? चार्जेस की वजह से करते हैं। क्या इस वाले एरिया में चार्जेस आ रहे होंगे? आ रही बात समझ में? पानी तो किसी को, तुम पानी तुम्हारे ऊपर पूरा चिपक जाए, इसका मतलब ये थोड़ी आपको डिजोल्व कर लेगा।
Yes sir.
आगे ना बात समझ में? आप समझ लो पानी चिपकने से कुछ नहीं हो रहा है, चार्जेस होने चाहिए।
यस।
चलो जी, तो चले आगे केमिकल रिएक्शंस पे आ जाते हैं। केमिकल रिएक्शन में ये समझना, ये थोड़ा इंपॉर्टेंट है, ये तीनों समझना। इसको बोलते हैं सोडियम बाइकार्बोनेट टेस्ट। आ जाओ, पहले तो ये NaOH वाली चीज कर देते हैं कि Na से कौन करेगा। देखना है आपके पास, ये सबसे पहला चीज है, this is test for acidic hydrogen, test for acidic hydrogen. ये तो बहुत सारे टेस्ट फॉर एसिडिक हाइड्रोजन पहले ही बताया होगा आपको, फिर से बताते हैं। आर सी ओ एच में होगा, आर एन एच टू में होगा, अब बस ये एच हो सकता है, ठीक है, चलो नाइट्रोजन के साथ ही लेते हैं, ठीक है। अब बस ओ से एच हो सकता है, एस से एच हो सकता है, अब बस सी ट्रिपल बॉन्ड सी से एच हो सकता है। जितने भी हैं सब एसिडिक हाइड्रोजन है, ये सब एसिडिक हाइड्रोजन है। और अगर एसिडिक हाइड्रोजन है तो इनको हम सोडियम के साथ रिएक्ट करा सकते हैं और ये बनाता है R C O N A N H two N A, ठीक है, ये आपके पास होगा O N A S N A C triple bond C minus N A. आई बात समझ में क्या बोल रहा हूँ? ये सब के साथ यही होगा, क्या कोई डाउट है इसमें? ये acidic hydrogen plus hydrogen gas release, ये तो सोडियम के साथ है, टेस्ट फॉर सोडियम या test reaction with sodium. Reaction with sodium पे आ जाते हैं, है ना। रिएक्शन विद सोडियम, क्या रिएक्शन विद सोडियम समझ में आया कि नहीं आया? सोडियम मेटल, ये कुछ नहीं है, रिडॉक्स की रिएक्शन है। रिडॉक्स के हिसाब से, ठीक है, रिडॉक्स का कॉन्सेप्ट लगा के आप ये बताओ, more reactive metal, more reactive metal क्या कर रहा है?
displaces less reactive metal. और कुछ नहीं किया इसने, कोई नया, कोई नई कहानी नहीं कि ये कौन सा कॉन्सेप्ट है। जो ज्यादा रिएक्टिव मेटल है वो लेस रिएक्टिव उसको हटा देता है। आया समझ में क्या बोल रहा हूँ? आया ना?
Yes sir.
ठीक है, नेक्स्ट क्या आपके पास? Reaction with NaOH। Reaction with NaOH, NaOH is a strong base, ठीक है, this is a strong base, तो इस वजह से only acids with a certain level react with NaOH. यहां पर क्या ध्यान देना है, alcohols nope, alcohols plus NaOH no, not happening. Phenol, phenol plus NaOH yes happening. Carboxylic acids, carboxylic acid for sure plus NaOH, this gives reaction. आया समझ में? रिएक्शन विद NaOH में ये तीन बातें हैं। ठीक है, आपको ये पूरा पूरा बता दे रहा हूँ कि NaOH कहाँ कहाँ हमने पूरे चैप्टर में पढ़ा था। ये था कि NaOH alcohol के साथ नहीं करता, alcohols are not that acidic. ठीक है, अल्कोहल इवन ये NaOH पानी से रिएक्ट करेगा, रिएक्ट कहाँ करता है पानी से, पानी में तो डिजोल्व हो जाता है। ठीक है, आपके पास फिनॉल प्लस ये करोगे तो वहां पर एसिड बेस्ड न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन होगा। ठीक है, आपके पास कार्बोक्सिलिक एसिड में करोगे वापस से एसिड बेस्ड न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन होगा। ये रिएक्शन तो लिखने की जरूरत नहीं है, ये रिएक्शन भी लिख दूं, आर सी ओ एन ए आएगा ना, प्लस एच टू ओ बनेगा कि नहीं बनेगा, हाँ या ना?
Yes sir.
ठीक है, नेक्स्ट is आपके पास last, that is reaction with sodium bicarbonate. Sodium bicarbonate, इसको बाइकार्बोनेट टेस्ट भी बोलते हैं, bicarbonate test, reaction with sodium bicarbonate या फिर बाइकार्बोनेट टेस्ट। क्या ये बात समझ में आई? ठीक है, रिएक्शन विद सोडियम बाइकार्बोनेट या फिर बाइकार्बोनेट टेस्ट, हाँ या ना? क्लियर?
Yes sir.
ठीक, अब इसमें क्या होता है, ऑल एसिड्स, ठीक है, all acids stronger than
Yes sir.
Carbonic acid react with NaHCO3। जितने भी आपके पास, जितने भी एसिड्स हैं आपके जो H2CO3 से ज्यादा स्ट्रांग होते हैं। हाँ भाई सुन रहे हो आप लोग, सो तो नहीं है? हाँ या ना, थोड़ी देर की बात और है। यस अमृता, सिमरन जगे हो ना?
Yes.
ठीक है। All acid stronger than H2CO3, uh, can react with HSO3। तो जितने भी कार्बोक्सिलिक एसिड होते हैं वो सारे रिएक्ट करते हैं, ऑल कार्बोक्सिलिक एसिड्स, ठीक है, रिएक्ट विद NaHCO3, ठीक है। आपके पास ये रिएक्शन हो गया, ये हो गया let's say आपके पास R C O H plus N A O H, जैसी N A H C O three जैसी आप लोगे तो ये बनेगा R C O O N A plus C O two plus H two O, ये रिएक्शन हो जाती है। यहाँ पर एफरवेसेंस होगा। एफरवेसेंस समझते हैं ऐसे करके, जैसे आप कोका कोला की बॉटल खोलते हैं ना ऐसे पूरा और एकदम से वो फिज निकलती है, वैसे एफरवेसेंस की बात कर सकते हो आप, ठीक है। उस तरीके से CO2 निकलेगा। यहाँ पर ध्यान देने वाली बात क्या है कि फिनॉल ये टेस्ट नहीं देता। आपको देखा बेंजोइक एसिड और फिनॉल के बीच का बहुत अच्छा टेस्ट हो गया ये। How you can decide between this? अगर आप सोडियम बाइकार्बोनेट टेस्ट इसके साथ कराओगे नहीं होता ये रिएक्शन यहाँ पर, लेकिन इसको कराने का एक तरीका जरूर है। इसका तरीका क्या है, अगर आप इसका एसिडिक नेचर बढ़ा दो, एसिडिक नेचर किसी चीज का कैसे बढ़ाते हैं, इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप लगा के या विड्रॉइंग?
विड्रॉइंग।
विड्रॉइंग। अगर आप एक NO2 लगाओगे तो भी इसमें इतनी पावर नहीं आती, पर अगर आप इसमें दो NO2 लगा दोगे तो ये पावरफुल होना शुरू हो जाता है। दो NO2 में आपके पास NaHCO3 में आपके पास यस, ठीक है, और अगर आप तीन NO2 लगा दोगे तो तीन NO2 तो भाई वाह भाई वाह, वाह भाई वाह, वाह भाई वाह, ठीक है। इसको क्या बोलते हैं, this is picric acid. Picric acid is even better than acetic acid. अगर आपको कभी हो जाए की पॉइंट, अगर मैं आपको बताना चाहूँ कि अगर आपको पिक्रिक एसिड और, अ, एसिटिक एसिड में कभी कंपेयर करने आ जाए कि इन दोनों में ज़्यादा एसिडिक कौन होगा, तो picric acid is better than some organic acids, and I say some organic acid I mean this.
I think we are done इस वाले पोर्शन के लिए। ये पूरा एसिडिक वाला पोर्शन हम कर ही चुके हैं। यहाँ तक आप आराम से देख लो। फॉर्मेशन ऑफ एनहाइड्राइड पे आते हैं, मैं आपको वो सिखाता हूँ, ये डीकार्बोक्सिलेशन और फॉर्मेशन ऑफ एनहाइड्राइड। डीकार्बोक्सिलेशन पे आएंगे ना इसके बाद। एक बार आप देख लो इस वाले पोर्शन को, फिर मैं आपको डीकार्बोक्सिलेशन बता देता हूँ। बहुत ही आसान है, सोडा लाइम डीकार्बोक्सिलेशन बहुत ही आसान सी रिएक्शंस होती हैं। ठीक, सोडा लाइम डीकार्बोक्सिलेशन और उसके बाद ये नेक्स्ट क्लास में हमारा अमीन शुरू हो जाएगा। डन। डन।
सर जिस एसिड का जितना कम पीके है वो उतना अच्छा एसिड है।
हम्म, बिल्कुल। अब ये एसिडिक वो हमने लिखा भी था एसिडिक नेचर में, आप फिर से भी समझ सकते हो। ये सिंपली ऐसा है रिएक्शन कि अगर आपके पास आर सी ओ एच है, ये रिवर्सिबल होगा, R C O minus plus H plus होगा ना। तो अगर आपके पास एच प्लस ज़्यादा है, इसका मतलब प्रोडक्ट ज़्यादा है, प्रोडक्ट ज़्यादा है मतलब के ज़्यादा है, और के ज़्यादा है तो पी के का वैल्यू कम होगा। क्यों? क्योंकि पी के क्या होता है, माइनस लॉग के, इसका मतलब वन अपॉन होता है ना वो।
लॉग।
Yes sir.
ठीक है, क्लियर? मैंने तो भाई याद नहीं किया, ऐसे करता हूँ मैं। क्लियर?
Yes sir.
चलो भाई, सोडा लाइम डीकार्बोक्सिलेशन करते हैं। अगले दो से तीन मिनट में आपको छोड़ दूंगा मैं, नेक्स्ट क्लास में मिलते हैं फिर। सोडा लाइम डीकार्बोक्सिलेशन कल है ना हमारी क्लास?
यस सर, साढ़े नौ से ही।
हाँ सही।
Yes sir.
चलो जी, ठीक है। सोडा लाइम डीकार्बोक्सिलेशन, सबसे पहला चीज तो क्या है, what are the reagent? Reagent जो हम यूज करते हैं, रिएजेंट होता है NaOH plus CaO, heat भी है, रेशियो होता है थ्री इज टू वन। ठीक है, आपके पास यहाँ पर क्या है, ट्रिक क्या है, सीधे ट्रिक इज CO2 उड़ा दो, खत्म, CO2 उड़ा दो। देखिए इंटरमीडिएट क्या बनता है, इंटरमीडिएट आपका बनता है कार्बेनायन। ये थोड़ा एक्स्ट्रा वाली बात हो गई, पर पता है तो बढ़िया बात है। इंटरमीडिएट कार्बेनायन है, therefore electron withdrawing groups increase rate of decarboxylation. ठीक है, फास्ट कर देते हैं, खत्म। यही है डीकार्बोक्सिलेशन सोडा लाइम में। क्वेश्चन करते हैं, गिव प्रोडक्ट। एक मैं आपको करके दिखा देता हूं, बस। क्या लगता है? बेंजीन।
Yes sir.
क्या लगता है? खत्म। छह है, छह हटा देना, सात है, सात हटा देना, कोई फर्क ही नहीं पड़ता। बताओ क्या बनेगा इसमें? Yes,
Yes sir.
okay, okay,
Yes sir.
that is it for today.